ओम प्रकाश Rajbhar आज NDA के साथ आ गए हैं। इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राज्यसभा सांसद Pramod Tiwari मौजूद हैं। सर, ओम प्रकाश Rajbhar आखिरकार NDA में आ ही गए हैं, किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, Rajbhar जी को मैं बहुत बहुत लंबे अरसे से जानता हूं। जब गए थे ये भाजपा छोड़ी थी, मंत्री थे, संतुष्ट नहीं थे, अपमानित हुए थे। एक डीएम ने इनको अपमानित किया मंत्री रहते हुए, तो वहां से सपा में आ गए। अब सपा से भाजपा में जा रहे हैं। तो जो लोग चलते फिरते रहते हैं, आवागमन जिनका जारी रहता है, उनके बारे में क्या प्रतिक्रिया हो सकती है? ईश्वर करे कुछ दिन वहां स्थायी रूप से रहें। पर इतना जरूर मैं कहूंगा कि भारत की राजनीति में ये आया राम गया राम राजनीति हितकारी नहीं।
आपको लगता है सर ओपी Rajbhar टिके रहेंगे 24 तक? चूंकि हम 19 की बात करें, हम विधानसभा चुनाव की बात करें और जिस तरह से बयानबाजी हर बार देते हैं, वो लगता है टिके रहेंगे?
ये इस सवाल का जवाब कि टिके रहेंगे कि नहीं रहेंगे खुद Rajbhar जी भी नहीं दे सकते। उनका मन कब डोल जाए, कब आत्मा उनकी पुकारने लगे उनको, तो ये जाने मेरी शुभकामनाएं उनके साथ।
NDA में शामिल होने के बाद ओम प्रकाश Rajbhar कह रहे हैं कि विपक्षी पार्टियां कमजोर है, Akhilesh yadav कहीं टिके नहीं है।
देखिए, Akhilesh yadav जी के साथ गए थे तो उनका भाजपा को मैंने दफन कर दिया, भाजपा को हटा दिया, भाजपा को इतनी सीटें नहीं मिलेंगी, वो कहते रह गए, भाजपा की सरकार बन गई। अब वहां जाके कहेंगे तो जब वहां से कहेंगे तो यहाँ की बन जाएगी। ये तो हम, मैं तो इतना कहूंगा कि UTTAR PRADESH की राजनीति में Rajbhar जी का अपना अलग अंदाज है।
आपको लगता है 2024 से पहले जिस तरह से ओम प्रकाश Rajbhar NDA में शामिल हुए, उससे सीधा फायदा लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा? पूर्वांचल की बात करें अगर
देखिए, ना भाजपा की बात है, ना सपा की बात है, ना कांग्रेस की बात है। अब जनता ने मन बना लिया है कि 10 साल के modi के कुशासन को हटाना है, भाजपा हटाओ भारत बचाओ, ये नारा लग चुका है कन्याकुमारी से कश्मीर तक। तो अब वहां Rajbhar क्या करेंगे, Pramod Tiwari क्या करेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण है जनता का मन।
सर, NDA की बैठक भी होने वाली है 18 तारीख को, जिसमें ये तमाम नेता शामिल रहेंगे। उधर विपक्षी पार्टियों की बैठक हो रही है। ओम प्रकाश Rajbhar लगातार विपक्षी पार्टियों को निशाना पर, निशाने पर ले रहे हैं।
मैं उनसे कहूंगा कि जब वो यहां आए थे इस तरफ, तो किसको बख्शा था उन्होंने? modi से लेके अमित शाह से लेके मुख्यमंत्री योगी तक को जो जो कह के उन्होंने नवाजा था, वो तो सामान्यतः भाई मेरे स्तर पे नहीं है कि मैं अगर कोई पार्टी छोड़ के आता, खैर मैंने जीवन में नहीं छोड़ी, तो मैं उनको इस तरह की भाषा यूज करता। तो वो है इसी का उनको पास आप कह लो कि उसी की खाते हैं, इसी कमाते हैं, बोलेंगे जिसके लिए बोलते चले जाएंगे, पर उसका नुकसान भी होता है। हम लोगों ने नुकसान भुगता इनके बड़बोलेपन का। अब भाजपा को मुबारक। और एक बात का जरूर Rajbhar जी मुझे जवाब दे दें, जिसके पास गए हैं उस नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री के रूप में भोपाल में कहा था कि सत्तर हजार करोड़ के घोटालेबाज को मैं जेल में भेजूंगा। जेल में तो नहीं भेजा, पवार साहब को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बना के मंत्रिमंडल में भेज दिया। तो अगर वहां जा रहे हैं तो पहले वो मेरी बात का जवाब दे कि ऐसा क्यों किया इन्होंने कि जब एक घोटालेबाज को डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाया है तो वो तो अपने आप को नहीं कहते घोटालेबाज।
सर, इसके साथ ही दारा सिंह चौहान की बात करें हम, जो चुनाव के वक्त गए थे, अब चर्चाएं हैं कि वो कल bjp में शामिल हो सकते हैं, विधायकी पद से इस्तीफा भी हो गया है।
एक चीज बताऊं मैं आपको, ये चुनाव है, आप देखते होंगी चुनाव में कुछ मौसमी चिड़िया होती है, उनको जहां कुछ उम्मीद नजर आती है चिड़िया उसी डाल पे बैठ जाती है। अभी Rajbhar जी क्या पता नहीं कौन कौन जाएगा उधर, कौन कौन आएगा, सवाल ये नहीं, सवाल है भाजपा हराओ, देश बचाओ, भारत बचाओ। आज जब जनता जाग चुकी है तो नेता महत्वपूर्ण नहीं होता, जनता महत्वपूर्ण होती है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।